बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Hope you all are doing well. तो आज जो हम लोगों ने टॉपिक स्टार्ट करना है वो हम लोगों ने करना है एम एस एक्सेस के बारे में ही। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा कि एम एस एक्सेस क्या होता है, उसके एडवांटेजेस क्या हैं। फिर हम लोगों ने I D E के बारे में पढ़ा, I D E क्या होता है, और उसके बाद देखा I D E हमें एक इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है जहाँ पे हम लोग अपने डाटाबेस को डिज़ाइन कर सकते हैं। और उसके बाद हम लोगों ने कुछ चीज़ें देखी आर डी बी एम एस के बारे में, relation database model management system क्या होता है, और फिर हम लोगों ने उसके एडवांटेजेस को देखा। तो आज जो हम लोगों ने टॉपिक स्टार्ट करना है वो हम लोगों ने एम एस एक्सेस के बारे में देखना है कि जब वो इंटरफेस हम लोग उसका वर्किंग में लेके आते हैं तो हम लोगों को कौन कौन से फीचर्स मिलते हैं और हम कैसे काम करते हैं। ठीक है, तो बेसिकली सबसे पहले हमारे पास जो वो है क्वेश्चन है वो उसमें एम एस एक्सेस को हम लोग स्टार्ट या लोड कैसे करते हैं। तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं कि जब हम लोगों ने इसको स्टार्ट करना होता है तो हम जस्ट स्टार्ट बटन को क्लिक करते हैं जो कि हमारे टास्क बार में होता है गिवन, और प्रोग्राम को सिलेक्ट करते हैं मेन्यू आइटम के अंदर से। Click start button, start on task bar and select programs menu items, the programs sub menu will appear. ठीक है, click Microsoft Access program item, MS Access will start, और double click Microsoft Access icon और ऑन डेस्कटॉप। होता क्या है कि आपकी जो विंडो स्क्रीन होती है, विंडो स्क्रीन में आपके पास स्टार्ट का बटन होता है, आप स्टार्ट के बटन को क्लिक करें, फिर वहाँ पे प्रोग्राम्स का ऑप्शन आता है, प्रोग्राम ऑप्शन को क्लिक करें और उसके बाद आपके पास वहाँ पर ही प्रोग्राम्स आइटम्स के बाद सब मेन्यू आ जाता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस को। आप चाहे तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस को डायरेक्टली क्लिक करके ओपन कर लें या फिर आप उसको डबल क्लिक करें उसके आइकन को जो कि डेस्कटॉप पे होगा तो भी वो ओपन हो जाएगा। तो ये था स्टार्ट या लोड करने का मेथड। उसके बाद अब हम लोगों ने देखना है कि माइक्रोसॉफ्ट सॉरी डेटाबेस Wizard क्या होते हैं। Write the procedure to create database using database wizard. और डेटाबेस Wizard को हम लोगों ने जब जब डेटाबेस को क्रिएट करना है तो डेटाबेस Wizard को यूज़ करते हुए हम डेटाबेस को कैसे बना सकते हैं। सो बेसिकली हम लोगों ने बात की Wizard होते क्या हैं, तो विजर्ड्स की अगर बात की जाती है तो विजर्ड्स आपके पास स्टेप्स ऑफ गाइडेंस होती है जो कि यूज़र को बताया जाता है स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर्स को कि पहले क्या करना है, बाद में क्या करना है। उसके बाद इस तरह क्या होगा कि स्पेसिफिकली जो टास्क परफॉर्म होते हैं वो एफिशिएंटली परफॉर्म हो जाते हैं, क्विकर हो जाते हैं, ईजिली परफॉर्म हो जाते हैं। ठीक है, तो बेसिकली बात करते हैं सबसे पहले हम लोग डेटाबेस Wizard की। वो क्या होता है? Database wizards is a set of steps that guides the user to create database easily. Set of steps होते हैं जो कि यूज़र को गाइडेंस देने के लिए होते हैं ताकि वो डेटाबेस को इजीली क्रिएट कर सके। The following procedure is used to uh, create database using database wizard. अब जो उनसे फीचर्स हम uh, हमें मिल रहे हैं, फॉर एग्जांपल जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो हमें डेटाबेस Wizard uh, को यूज़ करते हुए हम डेटाबेस क्रिएट करेंगे वो चीज़ बताएगा। ठीक है, अब हम इसको पढ़ते हैं।
तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, फर्स्ट स्टेप में हम देखते हैं start Microsoft Access. A dialog box will appear with three options. जब आपने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस को स्टार्ट करते हैं, जैसे ही आप स्टार्ट करते हैं तो आपके पास एक इस तरह का डायलॉग बॉक्स आ जाता है जो कि इंटरफेस में बिल्कुल इस तरह अपीयर हो जाता है। अब जो डायलॉग बॉक्स होता है वो क्या होता है, जो आपके साथ बातचीत करता है, आपको किसी ना किसी चीज़ की इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन देता है एक बॉक्स की फॉर्म में, एक पॉपअप सा आ जाता है। ठीक है, आपने क्या करना है, आपने माइक्रोसॉफ्ट जब एक्सेस को स्टार्ट किया, एक डायलॉग बॉक्स अपीयर हो गया जिसके अंदर थ्री ऑप्शंस होते हैं। एक ऑप्शन में लिखा हुआ है blank Access database, Access database wizards, pages and projects, open an existing file. ठीक है, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद होता ये है कि आपने सेलेक्ट करना होता है Access database wizards, pages and projects. ठीक है, यानी कि आपने इसके अंदर सेकंड वाले ऑप्शन को क्लिक करना है, Access database wizards, pages and projects, and click OK. ठीक है, क्लिक ओके कर देना, dialog box will appear. Next dialog box कौन सा वो आपके पास अपीयर हो जाएगा, न्यू डायलॉग बॉक्स आपके पास शो हो जाएगा। Select the database type in database tab. अब डेटाबेस टैब के अंदर आपने डेटाबेस टाइप सेलेक्ट करनी है and click OK, the files new database will appear. फिर आपकी एक नई फाइल न्यू डेटाबेस के लिए जो नई फाइल होगी वो अपीयर हो जाएगी, बिल्कुल इस तरह नजर आएगी। ठीक है, यहाँ पर आपने क्या लिखना है, फाइल का नाम लिखना है, जैसे type name and location of the database. आपने नाम क्या रखना है और उसकी जो लोकेशन है वो किस लोकेशन पे आपने डेटाबेस को स्टोर करवाना है या सेव करवाना है, ये फाइल के अंदर आपने डिसाइड करना है। ठीक है, जो डेटाबेस आप क्रिएट कर रहे हैं। उसके बाद आपने क्रिएट के ऑप्शन को क्लिक करना है, click create, the database will created and database wizard will start. और इस तरह जो डेटाबेस है ना वो आपका क्रिएट हो जाएगा यूजिंग डेटाबेस विजर्ड्स। अब ये डायलॉग बॉक्सेस हैं, ये आपको स्टेप बाय स्टेप इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। ये आपके विजर्ड्स हैं जहाँ से आपने सीखा कि आपका जो डेटाबेस है वो किस तरह बन रहा है, क्रिएट कैसे करना है आपने। ठीक है, उसके बाद बात आती है हमारे पास procedure of creating a new database in Access. ठीक है, यूजिंग Wizard हमने किया था। अब हम लोगों ने बात करनी है, क्रिएट uh, करना हम लोगों ने, सॉरी uh, प्रोसीजर लिखना है creating a new database in MS Access. तो सबसे पहले बेसिकली बात करते हैं हम लोग, a new database in MS Access can be created in two ways. दो तरह से हम इसको बना सकते हैं, डायलॉग बॉक्सेस की मदद से भी बना सकते हैं और मेन मेन्यू की मदद से भी बना सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डायलॉग बॉक्सेस की मदद से हम कैसे बनाएंगे। So creating new database using dialog boxes. Start Microsoft Access, it will display a dialog box with three options. Again वही रिपीटिंग, जब आपने किसी भी डाटाबेस को बनाना है एम एस एक्सेस के अंदर, तो जब उसको स्टार्ट करेंगे तो आपके पास एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जिसके अंदर थ्री ऑप्शंस गिवन होंगे। तो जब आपने डेटाबेस को विजर्ड्स की मदद से बनाना है तो वो हम लोगों ने पीछे पढ़ा, उसमें हमें सेकंड ऑप्शन क्लिक करना था, करना आ, करना पड़ेगा तब access database wizards pages and projects वाला। अब आपने न्यू डेटाबेस बनाना है, जस्ट सिंपल बनाना है, ठीक है, डायलॉग बॉक्सेस की मदद से बनाना है। तो आपने इसमें से कौन सा ऑप्शन क्लिक करना है, पहले वाला, क्लिक एक्सेस डेटाबेस, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद click OK button, the file new database dialog box will appear. Okay का बटन क्लिक किया, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद टाइप द, आपके पास एक नई फाइल uh, की फॉर्म है जहां पर आपने डेटाबेस का नाम सेलेक्ट करना है और उसकी लोकेशन देखनी है। आपके पास वो पॉपअप या वो डायलॉग बॉक्स अपीयर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, आपने उस डायलॉग बॉक्स या फिर फाइल नेम के फाइल नेम बॉक्स के अंदर फाइल का नाम लिखना है, जो भी आपने डेटाबेस बनाना है उसका नाम लिखना है। Select any location from save in option, किसी भी लोकेशन पे जाना है तो आपने उसकी लोकेशन को देखना है और अपनी मर्जी से लोकेशन को सेट कर देना है। क्लिक क्रिएट बटन, उसके बाद क्रिएट के बटन को क्लिक करना है, जिस तरह हम लोगों ने पिछली विंडो में देखा। <clears throat> The database will be created and following windows will appear. Database बन जाएगा और आपके पास कुछ इस तरह की विंडो शो हो जाएगी, ठीक है, आपके पास कुछ इस तरह की विंडो शो हो जाएगी। अब होगा क्या, ये आपके पास नई विंडो शो हो गई है। अब ये आपका डेटाबेस बन चुका है, ठीक है। और आपने ये किस तरह बनाया, यूजिंग डायलॉग बॉक्सेस। जस्ट आपके पास डायलॉग बॉक्सेस आए, आपने उसके साथ इंटरेक्ट किया and you have created your own database, ठीक है। उसके बाद अब हम बात करते हैं अगर आपने नया डेटाबेस बनाना है यूजिंग मेन मेन्यू, ठीक है। हमारे पास अब तीन तरह के मेथड्स आ गए हैं। सबसे पहले हम लोगों ने एक देखा डेटाबेस बनाना विजर्ड्स के रिस्पेक्ट पे, हम लोग को सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक करना पड़ा था पढ़ना था। फिर डायलॉग बॉक्स इसकी मदद से बनाना है तो आपने ब्लैंक एक्सेस डेटाबेस को सिलेक्ट करना है। अब जब मेन मेन्यू की मदद से बनाना है तब क्या होगा, let's let's see. The following procedure used to create new database in MS Access using main menu. Main menu की मदद से आपने जो डेटाबेस बनाना है वो किस तरह बनाना है। Start Microsoft Access, Microsoft Access को स्टार्ट करना है। A dialog box will appear with three options, वही स्टेप रिपीट हो रहा है, ठीक है। आपके पास एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा बिल्कुल इस तरह का, जिसके अंदर थ्री ऑप्शंस गिवन होंगे। आपने क्या करना है, आपने इसको कैंसिल कर देना है, ठीक है। आपने इसमें से कुछ भी सिलेक्ट नहीं करना, आपने इसको क्या कर देना है, कैंसिल कर देना है। उसके बाद क्या होगा, click cancel button, the main menu window will appear follows. फिर आपके पास मेन मेन्यू की विंडो जो है ना वो इस तरह की ओपन हो जाएगी, ठीक है। आपने कैंसिल के बटन को क्लिक करना है और मेन मेन्यू की विंडो आपके पास इस तरह से शो हो जाएगी।
उसके बाद सिलेक्ट फाइल, फाइल के अंदर जाना है आपने, उसके अंदर से, न्यू में अंदर जाना है, फाइल, फाइल के अंदर से न्यू में जाना है, the new dialog box will appear. वहाँ से आपके पास एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब उसके अंदर से आपका डायलॉग बॉक्स कुछ इस तरह नजर आएगा आपको। उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर आपने सेलेक्ट करना है जनरल टैब को, ठीक है, जनरल वाली टैब को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे दो टैब्स गिवन है, एक है जनरल एक है डेटाबेस। आपने जनरल वाली टैब को क्लिक करना है, चूज ब्लैंक डेटाबेस। यहाँ पे अब डिफरेंट ऑप्शंस है, ब्लैंक डेटाबेस है, ब्लैंक डाटा एक्सेस पेज है, प्रोजेक्ट एग्जिस्टिंग है, प्रोजेक्ट न्यू, न्यू डेटाबेस एग्जिस्टिंग है, ठीक है। आपने इसमें से ब्लैंक डेटाबेस को सिलेक्ट करना है, ठीक है। क्लिक ओके और सिलेक्ट करने के बाद आपने ओके को क्लिक करना है। The file new database dialog box will appear. फिर आपके पास वही पुराना वाला मेन्यू ओपन हो जाएगा जहाँ पे अपना फाइल का नाम लिखते हैं, उसकी लोकेशन को सेट करते हैं। फिर उसके अंदर आपने डेटाबेस का नाम लिखना है उस बॉक्स के अंदर, फिर आपने डेटाबेस की लोकेशन को सेट करना सेव इन के ऑप्शन से, और देन आपने क्रिएट का बटन क्लिक कर देना है और आपका जो न्यू डेटाबेस है according to main menu options के साथ वो क्रिएट हो जाएगा। So this was the topic जिसे बहुत आसान था। सबसे पहले हम लोगों ने स्टार्ट किया था विजिट की मदद से, उसके बाद हम लोगों ने डायलॉग बॉक्सेस की मदद से किया और लास्ट में हम लोगों ने देखा मेन मेन्यू की मदद से। So this was a topic जिसमें हमने डेटाबेस को क्रिएट किया और किस तरह किया, वो step by step procedures repeat हो रहे हैं। तीन, अ, अ, तीनों स्टेप्स में से फाइल का नाम और फाइल की लोकेशन सेट करना कॉमन स्टेप है। जस्ट आपने स्टार्टिंग के स्टेप्स को चेंज करना है। विजिट्स के लिए अगर आपने करना है तो सेकंड ऑप्शन क्लिक करेंगे। अगर ब्लैंक डॉक्यूमेंट, ब्लैंक डेटाबेस बनाना है आपने वो यूजिंग डायलॉग बॉक्सेस, तो आपको फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा। और जब आपने मेन मेन्यू के ऑप्शन की मदद से बनाना है तो फिर आपको सारी चीज़ों को क्लिक नहीं करना पड़ेगा, आपको जस्ट कैंसिल करके आपको मेन मेन्यू में जनरल टैब में जाकर ब्लैंक डाटाबेस को सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो होप सो आपको वीडियो में हर चीज़ की समझ आ गई होगी। किसी चीज़ किस्म की कोई कोई क्यूरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो you may ask. Take care, अल्लाह हाफिज़।
वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।